तो आज हम बात करने वाले हैं झाइयों को लेके। सेवन डेज चैलेंज। मैं ये नहीं कह रही कि सात दिन में ख़त्म हो जाएंगी, बट एक मेजर डिफरेंस आपको फील होने वाला है अपने कलर में। Hello everyone, welcome to Upasana Ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग चल रही है। कॉन्फिडेंस ख़त्म हो गया, बहुत पैसे खर्च कर दिए, घर वालों के ताने सुन लिए, किसी भी फंक्शन में गए तो वहाँ पे डीमोटिवेट हो लिए, फंक्शंस में जाना भी बंद कर दिया, घर में आईना देखना भी बंद कर दिया, खुद पे खुद को कोसना भी शुरू कर दिया। मतलब हर चीज़ कर ली, मतलब जो नेगेटिव चीज़ को आप अप्रोच कर सकते थे ना, जितना लोग आपके फेस को देख के हेट्रेड यानी हेट फैला सकते थे ना, वो सब हमने फील कर लिया है। लेकिन इसे ख़त्म कैसे किया जाए? जब मैंने ये जर्नी स्टार्ट की थी आज से सात साल पहले झाइयों को लेके, तो मुझे ना ही इतना यूट्यूब का नॉलेज था, ना ही मैंने कभी सोचा था कि इतनी दुनिया झाइयों से परेशान है, इतनी दुनिया। मैंने जस्ट अपनी मदर पे एक जर्नी स्टार्ट की थी क्योंकि उनके फेस पे रिएक्शन हो गया था। आ, किसी मैरिज में उन्होंने, वो कभी मेकअप नहीं करते, फंक्शन करवाया और वो रिएक्शन हुआ, वहाँ से मैंने जर्नी स्टार्ट की। बट इतना प्यार दिया आप सबने, जब मैं रिजल्ट देखती गई और लोग मुझे बताते गए, इतना ट्रीटमेंट लिया, इतने पैसे खर्च करे, छः महीने में रिजल्ट नहीं मिला, एक साल में नहीं मिला, बट आपके यहाँ कुछ ही टाइम में हमें रिजल्ट मिलने लगा, मुझे कॉन्फिडेंस आने लगा। तब मैंने ये चीज़ का प्रण ले लिया कि नहीं यार, झाइयों से तो मुक्ति दिलवानी ही दिलवानी है, और आज रिजल्ट आपके सामने है। पिछले कुछ दिन से हमारे चैनल पे यार बहुत ज़्यादा व्यूज़ ड्रॉप हुए, मुझे नहीं पता क्या रीज़न है। ऑल दो हमारी रेमेडीज़ हर चीज़ बहुत अच्छी है, बहुत अमेजिंग है। तो आज मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से, जो भी मेरे पेशेंट्स हैं, जो भी Upasana Ki Duniya फैमिली के मेंबर हैं, आप अपना जेन्युइन रिव्यू शेयर करना कि आपका हमारे साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा है। तो आज मैं लेके आई हूँ सेवन डेज चैलेंज उन लोगों के लिए। मैं ये नहीं कह रही सात दिन में झाइयाँ चली जाएंगी, बट सात दिन में आपको फ़र्क दिखने लगेगा जो सालों से वहाँ रुकी हैं, लेकिन सात दिन के लिए सात एफर्ट हैं जो कि आपको पूरी शिद्दत से करने होंगे सातों दिन। आज मैं परफॉर्म नहीं करके दिखाऊंगी, मुझे थोड़ा सा कोल्ड हो रखा है, सो मैं कुछ भी ऐसी चीज़ फेस पे अप्लाई नहीं करूंगी। वर्बली मैं आपको बताने वाली हूँ, आप सब कॉपी पेन ले लीजिए और स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट डे से। देखिए, फर्स्ट डे हम बहुत ही सिंपल लेके चल-, चलेंगे। हमारी बॉडी को डिटॉक्स करने का प्रोसेस, हमारी स्किन की हीलिंग को स्टार्ट करने का प्रोसेस। तो उस दिन आपको क्या करना है, एम्प्टी स्टमक, खाली पेट एक गिलास घिया का जूस लेना है और शाम को आपको बादाम लेने हैं ठीक है, उसका पाउडर बनाना है, उसमें दूध को ऐड करना है और उसका पेस्ट जो है वो चेहरे पे अप्लाई करना है और आधे घंटे बाद धो लेना है। लेकिन जब भी आप 30 मिनट्स अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे ना, आपको उस टाइम पे बोलना नहीं है, आपको बिल्कुल चुप रहना है। जब आप बोलोगे तो डेफिनेटली फेशियल मसल्स की मूवमेंट होगी और फेस ऐसे ऐसे होना स्टार्ट हो जाएगा, वो आपको नहीं करना है, ठीक है। अप्लाई करना है और 30 मिनट के बाद वॉश करना है, ठीक है। फर्स्ट डे मैंने आपको बताया डिटॉक्स ड्रिंक, सुबह आपको घिया का जूस लेना है और ये पैक लगाना है। अब बारी आती है सेकेंड डे की। सेकेंड डे आपको मॉर्निंग में डिटॉक्स ड्रिंक लेना है सेकेंड, उसमें आपको लेना है जीरा वाटर। एक चम्मच जीरा एक गिलास पानी में बॉईल करना है, जब वो आधा रह जाए छान के सिप सिप करके पीना है एम्प्टी स्टमक। और शाम को आपको क्या करना है, बादाम का पैक लगाना है, लेकिन जैसे आपने ड्राई बादाम का पाउडर बना के उसमें मिल्क ऐड करके लगाया, यहाँ पे आपको क्या करना है कि चार बादाम को सुबह भिगो कर रख देना है और रात को उन बादाम में दो चम्मच दूध मिला के उसे अच्छे से ग्राइंड करना है, पीस लेना है बिल्कुल फाइन पेस्ट, और सोने से पहले उस पेस्ट को पूरे फेस पे अप्लाई करके सो जाना है और सुबह उठ के वॉश करना है। ये हो गया आपका सेकेंड डे। नॉर्मल पानी से वॉश करना है, किसी भी फेस वॉश का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। अब बारी आती है थर्ड डे की। थर्ड डे फिर से आपको डिटॉक्स ड्रिंक लेना है और उस दिन आपने लेना है लेमन वाटर। एक गिलास पानी में लेमन ऐड करना है और शाम के टाइम को फिर से आपको बादाम में मिल्क ऐड करके लगाना है, जो कि आपने फर्स्ट डे किया था। लेकिन डिटॉक्स ड्रिंक आपकी एवरी डे चेंज होगी, ठीक है, और सिमिलर वे से आपको वॉश करना है। अब यहाँ क्वेश्चन आता है कि सेवन डेज हम क्यों लेके चल रहे हैं, मतलब सेवन डेज में ऐसा क्या होगा? जो भी आपके स्किन में मेलानिन की फॉर्मेशन है या जितनी झाइयाँ स्किन के अंदर डीप इन्वॉल्व हैं या सुपरफिशियल, आज तक हमने जितनी मेडिसिन यूज़ की, ट्यूब यूज़ की या रेमेडीज़ भी अप्लाई की, या किसी रेमेडी जैसे कि कॉफ़ी हो गया, विटामिन ई हो गया, किसी भी चीज़ को लगाने से जो रिएक्शन हुआ है उस रिएक्शन को हम ख़त्म करेंगे तो ऑटोमेटिकली स्किन की हीलिंग फास्ट हो जाएगी, ten times faster than your previous, जो भी आपके फेस पे जैसे भी हीलिंग हो रही थी उससे टेन टाइम्स आप फास्टर कर सकते हैं। अब बात करते हैं फोर्थ डे की। फोर्थ डे जो है, अब यहाँ से हम थोड़ा सा टर्निंग पॉइंट स्टार्ट करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम रेमेडीज़ को टू टाइम्स पे स्विच करना स्टार्ट करेंगे क्योंकि हमने बहुत short term seven days challenge लिया है जिसमें हम अपनी स्किन पे ग्लो लेके आएंगे, डलनेस ख़त्म करेंगे, ठीक है, डार्क सर्कल पे वर्क करेंगे और झाइयों को रिमूव करने में जो चीज़ हेल्प करे उन रेमेडीज़ से धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप अपनी स्किन को हील करना स्टार्ट करेंगे।
फोर्थ डे पे आपको मॉर्निंग में लेना है ऐश गर्ड। ऐश गर्ड यानी कि पेठा, पेठे का जूस। जो भी मैं जूस आपको मॉर्निंग में बता रही हूँ उसकी जो क्वांटिटी है वो आपके अप्रॉक्स 200 हंड्रेड एम एल होनी चाहिए। चाहे आप जीरा वाटर पी रहे हैं, चाहे घिया का जूस ले रहे हैं, चाहे लेमन वाटर ले रहे हैं या ऐश गर्ड यानी कि पेठे का जूस, 200 हंड्रेड एम एल आपको लेना ही लेना है। अब जब आप सुबह नहाने जाओगे उससे पहले आपको क्या करना है, टमाटर लेना है। टमाटर की एक स्लाइस कट करनी है, उस पर आपको डालनी है चीनी और उससे अपने फेस पे आपको रब करना है बहुत अच्छे से लगभग पाँच मिनट के लिए। चीनी डालते जाओ, रब करते जाओ। ये हो गया आपका मॉर्निंग रूटीन। और उसके बाद बिना फेस वॉश के आपको क्लीन करना है, यानी कि सेवन डेज आपने किसी भी फेस वॉश का इस्तेमाल नहीं करना है। इवनिंग में जो आपने सेकंड डे पे परफॉर्म की थी, बादाम भिगो के उसमें दो चम्मच दूध डाल के उसका फाइन पेस्ट बना के और उस पेस्ट को अपने चेहरे पे आप लगा के सो जाइए और सुबह उठ के वॉश कर लीजिए। ये हो गया आपका फोर्थ डे। अब बारी आती है fifth day, six day and seven day. तीनों में आपकी मॉर्निंग ड्रिंक चेंज होगी, लेकिन जो मॉर्निंग रूटीन है टोमेटो और शुगर का वो आपका सेम रहेगा। और जो आपका इवनिंग रूटीन है, फर्स्ट डे ड्राई बादाम में मिल्क ऐड किया, सेकंड डे बादाम को भिगो के मिल्क ऐड करके कीप it overnight, पहले में थर्टी मिनट्स रखा, फिर ऑल्टरनेट डे किया। सेम आपको फिफ्थ डे पे ड्राई बादाम लगाने हैं, सिक्स डे पे आपको गीले और सेवन डे पे ड्राई। और मॉर्निंग में टोमेटो पे आपको क्या ऐड करना है, शुगर, और उससे अच्छे से करनी है मसाज। लेकिन ड्रिंक्स जो हैं वो आपकी डेली चेंज होने वाली हैं। अब बारी आती है फिफ्थ डे की। फिफ्थ डे पे आपको क्या ड्रिंक लेनी है? फिफ्थ डे पे आप लोगे कुकुम्बर का जूस यानी कि खीरा, ठीक है। 99.9%, 99.5%, 97.5%, मतलब हर कोई अपने अकॉर्डिंगली परसेंटेज देता है। तो कुकुम्बर में इतना वाटर है, वाटर आपकी स्किन को हाइड्रेट करेगा। कुकुम्बर में वो सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो आपको क्या करना है, कुकुम्बर का जूस निकालना है फ्रेश और उसे आपको एम्प्टी स्टमक लेना है। मेक श्योर सेवन डेज हम चैलेंज लेके चल रहे हैं तो बॉडी को डिटॉक्स करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो सेवन डेज में जो आपने सेवन डिटॉक्स ड्रिंक लेनी है उसकी क्वांटिटी इंपॉर्टेंट है, शफल नहीं करना है। मैंने इसे बैलेंस किया है डेज के अकॉर्डिंग, तो ऐसा नहीं कि फर्स्ट डे ये ड्रिंक ले ली, ये आज मुझे मिल गया, सब चीज़ें ईजिली अवेलेबल हैं। पेशेंस के साथ फॉलो करना है। आज तक जितने भी पेशेंट हैं, जितने भी हमारे फॉलोअर्स हैं, जो हमारी रेमेडी को फॉलो कर रहे हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, हर कोई इस रेमेडी को करो। जिनको झाइयाँ हैं वो झाइयों के लिए, जिनकी स्किन डल है वो डल स्किन के लिए, जो अपनी स्किन से परेशान है स्किन की हीलिंग के लिए, बॉडी की क्लीनिंग के लिए।
ठीक है। अब बारी आती है सिक्स डे की। सिक्स ना बॉडी को आपको ठंडक देनी है, पित्त का शमन करना है, ठीक है। और बॉडी से जितने भी टॉक्सिन सब इकट्ठे हो गए उसे रिमूव करना है यूरिन से, यानी कि you need a detox drink जिसकी डायूरेटिक प्रॉपर्टीज हो। तो उसके लिए सौंफ से बेस्ट कुछ नहीं होता है। हरी सौंफ, एक चम्मच सौंफ, एक गिलास पानी, जब वो आधा रह जाए लगभग 200 ml, उसमें आपको जो है सब सब करके गुनगुना एम्प्टी स्टमक लेना है। नेचुरल डायूरेटिक है और स्किन की हीलिंग करने में, स्किन को रिफ्रेश करने में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ के साथ बहुत जल्दी हील करना स्टार्ट करेगी। तो मुझे लगता है कि बहुत ही मैंने आराम से ये रेमेडी समझाई है और जो लोग निराश हो चुके हैं ना लाइफ से, उनमें जो एक उम्मीद की किरण होती है ना, वो ये सात दिन दिखाने वाले हैं। अगर आप इसे शिद्दत से फॉलो करेंगे, एक भी दिन स्किप कर दिया तो वो ज़ीरो है, वो फॉलो ही नहीं, फिर आपको वन से स्टार्ट करना पड़ेगा। अब बारी आती है last day, but the most important day. इस दिन आपको लेना है चुकंदर यानी कि बीट रूट का जो है जूस। जूस निकाल के 200 सौ M L morning empty stomach लेना है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताती हूँ, जिनका भी जो कोष्ठ है यानी कि स्टमक है, इंटेस्टाइन है, मृदु है, उनको डिटॉक्स ड्रिंक लेने के बाद जो है हो सकता है दो तीन पतले मोशन हो, तो घबराना नहीं है कि लूज मोशन लग गए, नहीं। बॉडी का एक नेचुरल फिनोमिना है, बॉडी ने एक नेचुरल प्रोसेस से क्लीनिंग प्रोसेस लिया, तो पैनिक नहीं होना है। फिर से रिपीट कर रही हूँ, सूखे बादाम का पाउडर बना के रखना है, उसमें मिल्क डालना है, पेस्ट बनाना है, थर्टी मिनट्स फेस पे लगाना है। First day, third day, fifth day and seven day. बादाम को भिगो के रखना है, चार बादाम लेने हैं, छिलका निकाल देना है, उसमें दो चम्मच दूध मिलाने हैं, बिल्कुल पतला पेस्ट बनाना है। Second day, fourth day, six day, रात को पूरे फेस पे पतला दूध की तरह लेप लगा के सो जाना है। Keep it overnight, next day आपको वॉश करना है। लेकिन सेवन डेज की जर्नी में फेस वॉश नहीं लगाना है। Try to avoid cosmetic products, sunscreen as much as you can. अगर आप ऑफिस जाते हैं ठीक है, थोड़ी देर आप लगा रहे हैं। और जो लोग भी बहुत ज़्यादा कॉस्मेटिक यूज़ करते हैं ऑफिस के लिए या सनस्क्रीन, बीबी क्रीम, तो प्लीज़ आप जब भी इस रेमेडी को रात को परफॉर्म करें, पैक को लगाएं, तो उससे पहले दो मिनट कर्ड से मसाज करें, सो that जो भी कॉस्मेटिक लगाने से या स्किन में जितना भी आपके ब्लॉकेज हुआ है वो क्लिनजर मिल्क की तरह एक्ट करके पूरे उसको रिमूव कर दे, सो that जो आप रेमेडी कर रहे हैं वो बहुत अच्छे से वर्क करे। तो सिंपल सा प्रोसेस था। और जहाँ ये video एंड हो रही है, मैं एक लेडी का आपको रिव्यू शेयर करूँगी, आप सुनिएगा।
कुछ लोगों के कमेंट्स आए, कुछ लोगों में मतलब एक दो लोगों के कि मैम सब पे इतनी जल्दी वर्क करता है, मेरी स्किन पे क्यों नहीं करता है। देखिए हर किसी की स्किन की जो है वर्क करने का जो प्रोसेस है वो बहुत अलग होता है। जैसे कि मैं, मेरा एक्सीडेंट के बाद वेट पुट ऑन हुआ, मेरे जितने पेशेंट हैं वो मंथ में बहुत अच्छा वेट रिड्यूस करके आते हैं, बट मेरी बॉडी पे वो चीज़ वर्क नहीं कर रही है, मतलब it takes a lot of time, ठीक है, टू अगेन मतलब मुझे उस चीज़ को रिगेन करने में मतलब बहुत टाइम लगेगा। तो सबकी बॉडी का वे जो है वो बहुत अलग है। Never ever underestimate yourself, ठीक है, आप बहुत प्रीशियस हैं, ठीक है। झाइयाँ भी होगी, कुदरत ने दी हैं, कोई बात नहीं, ठीक हो जाएंगी वक्त के साथ। और अगर आपको थोड़ा भी कॉन्फिडेंस है, आप एक बार हमारा ट्रीटमेंट स्टार्ट करके देखिए। छः महीने से एक साल का वक्त हम लेके चलते हैं, कम ज़्यादा किसी को भी हो सकता है यार, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई हार्ट सर्जन है तो वो हार्ट अटैक से नहीं मर सकता, मतलब मैं एग्जांपल दे रही हूँ। तो सिमिलर वे में हम कोई यार भविष्यवाणी नहीं कर रहे, बट हमें इतना भरोसा है, I have successfully treated five thousand plus cases of melasma from the past few years जो बिल्कुल ठीक हुए हैं। तो डेफिनेटली वो लोग ठीक हुए हैं तो आप भी ठीक हो सकते हैं। सेवन डेज इसे करना और फिर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। आप लोगों ने मुझे Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से प्यार देते रहें। जो भी लोग ओपीडी में विज़िट करना चाहते हैं, आप लोग सैटरडे तक विज़िट कर सकते हैं, क्योंकि यार रक्षाबंधन के लिए मैं भी आउट ऑफ दिल्ली हूँ, एक वीक के लिए अवेलेबल नहीं हूँ। मैं यहाँ पे दोबारा सिक्स सितंबर के बाद ही अवेलेबल होंगी। ये जो एड्रेस आ रहा है ये हमारे क्लिनिक का एड्रेस है। पंचकर्मा के लिए भी आप विज़िट कर सकते हैं, ठीक है, और ऑन कॉल भी अपॉइंटमेंट फिक्स कर सकते हैं। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहे। Upasana Ki Duniya को बहुत सारा प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। गुड लक। जय आयुर्वेद, जय धन्वंतरी।